इस वक्त हम मौजूद हैं आजमगढ़ नगर के अति विशिष्ट इलाके हर्रा की चुंगी के आवास विकास कॉलोनी के पास। ये आजमगढ़ संसदीय क्षेत्र का हिस्सा है, साथ साथ ये आजमगढ़ सदर विधानसभा क्षेत्र में आता है। यहाँ से लगभग 35 वर्षों से अधिक समय से दुर्गा प्रसाद यादव, जो उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री रहे हैं, वो विधायक हैं। वहीं इस सड़क का राजनीतिक महत्व भी बहुत बड़ा है। अगर हम इसके राजनीतिक महत्व की बात करें तो यहाँ से 100 मीटर की दूरी पर दुर्गा प्रसाद यादव का आवास है और 100 ही मीटर की दूरी पर गोपालपुर विधानसभा से दूसरी बार विधायक चुने गए नफीस अहमद का भी आवास है। और हम 500 मीटर की दूरी अगर इधर तय करते हैं तो मुबारकपुर से बसपा के टिकट पर दो बार विधायक रहे शाह आलम और गुड्डू जमाली का आवास है। इतने महत्वपूर्ण लोगों को आवास इस सड़क पर होने के बावजूद भी इस सड़क की हालत कितनी खराब है, इसका आप सहज अंदाजा लगा सकते हैं और इसका खामियाजा यहाँ के लोगों को भुगतना पड़ रहा है। अगर इसके अन्य महत्व की मैं बात करूं तो यहाँ मंडलीय अस्पताल थोड़ी दूर पर मौजूद है और साथ साथ कई अन्य अस्पताल भी इस सड़क पर हैं। अगर कोई आकस्मिक स्थिति मरीजों के साथ उत्पन्न होती है तो इस सड़क के माध्यम से ही उन मरीजों को आसानी से राजकीय मेडिकल कॉलेज या अन्य अस्पतालों में शिफ्ट किया जा सकता है। लेकिन जर्जर हालात होने के कारण मरीजों को भी असुविधा होती है। जब इस पर हमने स्थानीय विधायक से बात की तो उनका कहना है कि हमने तो बहुत प्रयास किया, लेकिन सरकार की उपेक्षा के चलते ये सड़क नहीं बन सकी। वहीं सत्तारूढ़ दल और सांसद दिनेश लाल निरहुआ, जो अभी हाल में आजमगढ़ से सांसद चुने गए हैं, जब उनसे बात हुई तो उनका ये कहना है कि ये जिम्मेदारी स्थानीय विधायक की थी, पिछली सरकारों ने इसको जर्जर कर रखा था, इसलिए सड़क नहीं बनी और जल्द ही हम इस पर काम करेंगे। अब आरोप प्रत्यारोप के बीच यहाँ की जनता को इस सड़क का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। अब देखना ये होगा कि कितनी जल्दी इस सड़क पे सुधार हो सकेगा। कैमरामैन गौरव श्रीवास्तव के साथ खुर्रम आलम नोमानी, ABP Ganga, आजमगढ़।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।